दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि infinite return यानी कि Unlimited Return कैसे कमाया जाता है, जिसके बारे में मिस्टर robert kiyosaki ने अपने book rich dad poor dad में भी जिक्र किया हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Unlimited Return यानी infinite return के बारे में। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि किसी इन्वेस्टमेंट पे Return या Profit कैसे कमाया जाता है। तो सिंपली सबसे पहले तो हमें इन्वेस्टमेंट करना होता है, यानी कि अपने पास जो पैसा होता है, जो मनी होती है, उसे as a capital, as a money हमें इन्वेस्ट करना होता है। तो जो पैसा हम इन्वेस्ट करते हैं उसे कहते हैं कैपिटल, और इस कैपिटल के ऊपर जो हमें प्रॉफिट मिलता है उसे कहते हैं Return. तो जो कैपिटल हम इन्वेस्ट करते हैं उस पर जो हम प्रॉफिट या Return कमा रहे हैं उसको कैलकुलेट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि जो कैपिटल हमने इन्वेस्ट किया वो कितने समय के लिए इन्वेस्ट किया और उस पर टोटल एक्स्ट्रा जो हमें लाभ हो रहा है वो कितना हो रहा है, इसी को सिंपली हम परसेंटेज में डिवाइड कर देते हैं तो हमें रिटर्न ऑन कैपिटल मिल जाता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल जाता है। तो For example मान लीजिए कि हम एक लाख रुपया कहीं पे इन्वेस्ट कर रहे हैं और वहां पे एक साल के बाद से हमें दस हज़ार रुपये का लाभ या Return हमें मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम कैलकुलेट करें कि एक लाख रुपया हमने इन्वेस्ट किया और दस हज़ार रुपये का हमें लाभ या Return हो रहा है, तो यहाँ पे हमारा जो रिटर्न ऑन कैपिटल हुआ वो हुआ टेन परसेंट ए ईयर, यानी कि दस परसेंट एक साल में हमें यहाँ पे लाभ हो चुका है। बट अब अगर बात करें इनफाइनाइट यानी कि Unlimited Return के बारे में, तो यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे इस एग्जाम्पल के थ्रू जो हमने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया था वहां पे जो दस हजार रुपये हमें लाभ हुआ, तो एक साल के बाद जब हमें दस हजार रुपये का लाभ हो रहा है तो हम एक साल के बाद से क्या करेंगे कि अपना जो कैपिटल है, जो हमारी इन्वेस्टमेंट है, वो हम वापस निकाल लेंगे। यानी कि हमने एक लाख रुपये लगाया और एक लाख रुपये निकाल लिया, लेकिन जो टेन परसेंट यानी कि दस हजार रुपये जो प्रॉफिट हुआ, जो Return हमने कमाया वहां पे उस इन्वेस्टमेंट में, उसको हमने वहीं पे रहने दिया। यानी कि अब हमारा इस इन्वेस्टमेंट में जीरो पैसा लगा हुआ है। हमने जो पैसा लगाया था वो पैसा हमने विड्रॉल कर लिया है और जो पैसा हमारे पैसे ने कमाया था वो पैसा वहां पे इन्वेस्टेड है। तो ये बिल्कुल अब फ्री मनी है और इस फ्री मनी के ऊपर जो भी हम Return कमाएंगे, मान लीजिए अगले साल दूसरे साल मान लीजिए फिर से हम टेन परसेंट कमाते हैं, तो टेन परसेंट का मतलब ये हुआ कि दस हज़ार का टेन परसेंट यानी कि एक हज़ार रुपये हमने कमाया। तो अभी जो एक हज़ार रुपये हमने कमाया है, तो इस एक हज़ार के लिए क्या हमने अपना खुद का कोई पैसा इन्वेस्टेड रखा है? तो जवाब है नहीं। हमने जो प्रॉफिट कमाया था, जो Return कमाया था, वो पैसा अब पैसा कमा रहा है। तो इस केस में जब हमारा कोई भी पैसा, खुद का अपना पैसा नहीं लगा हुआ इन्वेस्टमेंट में और फिर भी वहां पे हमारा पैसा बन रहा है, तो इसे ही कहा जाता है Unlimited Return या फिर infinite return, या फिर कह सकते हैं बिल्कुल फ्री में कमाया जाने वाला पैसा। तो अब यहाँ पे चाहे आप जो भी समझे, इसे आप चाहे Unlimited Return कहें या फिर infinite return कहें, असीमित Return कहें, या फिर आप जो कुछ भी कहें, बट क्योंकि यहाँ पे आपका खुद का पैसा अब नहीं लगा हुआ है, तो आप जो पैसे कमा रहे हैं वहां पे अगर आप टेन परसेंट भी कमा रहे हैं, दस परसेंट, पांच परसेंट जो भी कमा रहे हैं, वो सारा का सारा पैसा Unlimited Return ही कहा जाएगा, क्योंकि आपका जो कैपिटल है वो लगा ही नहीं है। तो कैपिटल लगा ही नहीं है, बिल्कुल फ्री में आ रहा है, तो वहां पे कोई हिसाब किताब रखा ही नहीं जा सकता है कि आप पांच परसेंट कमा रहे हैं, दस परसेंट कमा रहे हैं, जो भी कमा रहे हैं वो पूरी तरह से फ्री है। उसके ऊपर आप कैपिटल यानी कि आपका खुद का पैसा नहीं लगा हुआ है, तो इसे ही कहा जाएगा Unlimited return. अब एग्जाम्पल की बात करें कि ये चीज़ कहाँ कहाँ पे लागू होती है, तो ये इन्वेस्टमेंट के हर एक सेक्टर में लागू हो सकती है। For example ये स्टॉक्स, बॉन्ड, म्यूचुअल फंड में कहीं भी लागू हो सकता है, या फिर ये यहाँ पर रियल एस्टेट में भी लागू हो सकता है, बिजनेस में भी लागू हो सकता है। For example आपने किसी बिजनेस में इन्वेस्ट किया दस लाख रुपए, अब मान लीजिए कि तीन साल के बाद से आपका जो बिजनेस का टोटल जो वैल्यूएशन है वो बढ़ के हो गया है यहाँ पे बीस लाख रुपए। तो अब मान लीजिए कि आप किसी दूसरे पर्सन को पचास परसेंट प्रॉफिट शेयरिंग के लिए अपना पचास परसेंट जो शेयर है उस बिजनेस का बेच देते हैं, यानी कि आप बीस लाख का वैल्यूएशन है उस बिजनेस का, तो आपने दस लाख रुपए लेकर किसी दूसरे को वो बिजनेस बेच दिया, तो वहां पे फिर भी उस बिजनेस में आपका पचास परसेंट जो हिस्सा है वो है, और आपको जो दस लाख रुपए लगाए थे वो भी आपको मिल गए। तो अब आपने यहाँ पे इस बिजनेस में कोई भी पैसा अपना खुद का इन्वेस्टेड नहीं रखा है, आपने वैल्यूएशन को बढ़ाया हुआ है, वैल्यूएशन आपकी बढ़ी हुई है, इस वजह से आपको वहाँ पे जो पचास परसेंट शेयर भी मिल रहा है। तो अब इस बिजनेस से जो भी आपको प्रॉफिट मिलेगा वो बिल्कुल भी कंप्लीटली यहाँ पे Unlimited Return या फिर infinite return के रूप में माना जाएगा। इसी तरह से बात करें स्टॉक्स की, तो अगर आप किसी स्टॉक्स में मान लीजिए कि यहाँ पे अच्छी तरह से फंडामेंटल टेक्निकल रिसर्च करके आपने मान लीजिए पचास रुपए इन्वेस्ट किया और तीन महीने, छह महीने या नौ महीने बाद से मान लीजिए कि वहां पे वो जो शेयर्स की वैल्यू है वो बढ़ के हो गई यहाँ पे अस्सी हजार रुपए, तो आपने लगाया था कितना पचास हजार रुपए और वो उसकी वैल्यू हो गई अस्सी हजार रुपए। तो अब आप यहाँ पे एक काम कर सकते हैं कि आप पचास हजार रुपए जो आपका खुद का इन्वेस्टमेंट है वो पैसा आप विड्रॉल कर सकते हैं उसके कुछ शेयर्स बेच के, और बाकी जो ऊपर का तीस हजार रुपए है वैल्यू है वो आप छोड़ सकते हैं। वहां पे आपके कुछ शेयर पड़े रहेंगे और वो शेयर जो भी प्रॉफिट कमाएंगे फ्यूचर में वो आपका कंप्लीटली Unlimited Return या फिर infinite return माना जाएगा। इसी तरह से मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी है, तो उस प्रॉपर्टी को अगर मान लीजिए आपने बीस लाख रुपए में लिया और उस प्रॉपर्टी में कुछ काम करके मान लीजिए उसकी वैल्यू को आपने बढ़ाया और उसकी वैल्यू हो गई तीस लाख रुपए, तो अब आप तीस लाख रुपए के ऊपर आप चाहे तो किसी बैंक से फाइनेंस कर सकते हैं, जहां पे प्रॉपर्टी की वैल्यू का लगभग अस्सी परसेंट आपको यहाँ पे कैश मिल सकता है as a debt, as a loan. तो आपने मान लीजिए कि उस प्रॉपर्टी को मॉर्गेज कर दिया किसी बैंक में, तो वहां पे आपको तीस लाख का अस्सी परसेंट यानी कि चौबीस लाख रुपए मिल गए। अब आपने शुरुआत में लगाए थे यहाँ पे बीस लाख रुपए, आपको यहाँ पे चौबीस लाख रुपए बैंक से मिल गया। अब उस प्रॉपर्टी को आपने यहाँ पे रेंट पे भी चढ़ाया हुआ है, तो रेंट से जो इनकम आ रही है उस रेंटल इनकम के थ्रू आपका जो वहाँ पे ई एम आई है उस मॉर्गेज का वो पे हो रहा है और आपको चार लाख रुपए एक्स्ट्रा मिल गए। तो यहाँ पे उस रेंट को पे करने के बाद से भी अगर आपके पास कुछ पैसे पैसे बच रहे हैं, कैश फ्लो आपके पास आ रहा है, हर महीने रेंटल इनकम आ रहा है, तो यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने बीस लाख रुपए इन्वेस्ट किया था, वो बीस लाख तो आपकी जेब में आ ही गए चौबीस लाख लोन के रूप में, जहां पे चार लाख पहले ही एक्स्ट्रा है। और इसके अलावा जो भी आपको वहां पे एक्स्ट्रा इनकम हो रहा है उस, उस प्रॉपर्टी को होल्ड करते हुए, तो वो भी आपका इनकम ही है और फ्यूचर में उस प्रॉपर्टी की जो वैल्यू बढ़ेगी वो भी यहाँ पे Unlimited Return के रूप में ही माना जाएगा। तो दोस्तों ये है infinite return और Unlimited Return का फंडा। तो अगर इस फंडे को आप यूज करते हैं तो आप कहीं भी, चाहे वो स्टॉक्स हो, बॉन्ड हो, म्यूचुअल फंड हो, रियल एस्टेट हो, बिजनेस हो, कोई भी चीज़ हो, वहाँ पे आप इसे यूज करके इसका जो लाभ है वो ले सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो और लेसन आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।